Please subscribe our channel Quest India and press bell icon for all notification.
नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर दलबीर सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel quest India. दोस्तों, यदि आप हरियाणा के किसी भी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है या फिर आप करने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपने सभी प्रकार की वैकेंसी के अंदर ये जरूर देखा होगा कन्वर्सेंट इन IT skill. हालांकि ये डिजायरेबल के अंदर मिलता है। अब डिजायरेबल का मतलब ये होता है कि मैंडेटरी तो है नहीं, परंतु लिखा होता है यदि आपके पास IT skill होगा तो आपको प्रेफरेंस दी जा सकती है। तो आज जो कंप्लीट बात है वो इस पे फोकस करने वाले हैं कि यदि आप Haryana Govt की किसी भी वैकेंसी के लिए आपने अप्लाई किया है तो वहां पे डिजायरेबल के अंदर ही जहां ये मेंशन किया होता है कि यूज ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी और इसके साथ में कन्वर्सेंट इन IT skill, इसका पूरा मतलब क्या है और क्या ये होता है। हालांकि बहुत सारे कैंडिडेट से, बहुत सारे हमारे दोस्त से, व्यूअर्स से मैंने इस बारे में पूछने की कोशिश की कि IT skill का मतलब है क्या, यानी कि कन्वर्सेंट इन IT skill का मतलब क्या है। परंतु आपको मैं सही मायने में बताऊं तो 90% हमारे कैंडिडेट्स को या फिर जो कैंडिडेट्स अप्लाई कर रहे हैं Haryana Govt जॉब के लिए, उनको इस बारे में बिल्कुल भी नहीं पता है। कहीं आप भी तो उसमें से नहीं है कि आपको कन्वर्सेंट इन IT skill का कंप्लीट मतलब ही नहीं पता है। देखिए, जब इसके बारे में हम बात करते हैं तो एक अमूमन एक सिंपल सा जो रिप्लाई मिलता है वो मिलता है कि कन्वर्सेंट इन IT skill का मतलब तो ये होता है सर कि आपको मेल रिसीव करनी आनी चाहिए, आप मेल भेज सकें। और कई इसके बारे में जो सिंपल सा जवाब देते हैं वो देते हैं कि इसके अंदर कंप्यूटर का नॉलेज की बात की गई है। अब देखिए, कंप्यूटर का नॉलेज बहुत ही वास्ट होता है और वास्ट का मतलब इसके अंदर हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, अनेकों चीज़ सॉफ्टवेयर के अंदर आती हैं, अनेकों चीज़ हार्डवेयर के अंदर आती हैं। तो कितनी डेप्थ इसके अंदर चाहिए इसकी बात कैसे करें और कौन बताए कि हमें IT skill में कितना चाहिए। और यदि आप IT skill को देखोगे, यदि आप गूगल भी IT skill को करोगे तो उसके अंदर यूज ऑफ कंप्यूटर कहीं नहीं मेंशन होगा। उसके अंदर आपका कम्युनिकेशन भी मेंशन मिलेगा, उसके अंदर आपके प्रोजेक्ट राइटिंग भी मिलेगी, उसके अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड मिलेंगी। तो IT skill कैसे डिफाइन किया जाए, यहाँ पे आज जो हमारा फोकस है वो सिर्फ उनके लिए है जो Haryana Govt के लिए अप्लाई कर चुके हैं या फिर वो करने वाले हैं, क्योंकि उन्हें इस बारे में कम से कम ये ज़रूर पता हो कि ये IT skill का मतलब क्या है, यानी कि कन्वर्सेंट इन IT skill और effectiveuseofnewtechnology का मतलब क्या है। तो आइए इसको पूरा जान लेते हैं और पूरा जानने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ।
एक बार फिर से आपका स्वागत है और बहुत ही सिंपल टास्क से मैं शुरू करता हूं। यहाँ पे सिंपल टास्क क्या है कि कन्वर्सेंट इन IT skill का मतलब क्या है। कन्वर्सेंट इन IT skill का मतलब है कि आपके पास कोई एक ऐसा डिप्लोमा होना चाहिए, कोई एक ऐसा सर्टिफिकेट होना चाहिए जो IT skill से रिलेटेड हो। ये डिप्लोमा आपको कहाँ से मिलेगा, मैं उसकी बात भी आपको बता देता हूँ। आपने कभी सुना है NSDC? NSDC का पूरा मतलब है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। ये एक सेंट्रल की स्कीम है। आप इसको स्किल इंडिया सेंट्रल स्पॉन्सर्ड भी कह सकते हैं और आप इसको कौशल भारत और कुशल भारत के नाम से भी जान सकते हैं। कुशल का मतलब स्किल है और कौशल का मतलब भी आप जानते होंगे। तो यहाँ पे जो चीज़ है, यदि आप NSDC national skill development corporation की साइट के ऊपर जाओगे तो आपको क्या पता चलेगा? आपको पता चलेगा कि एक प्रकार का डिप्लोमा सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है। यहाँ पे नेशनल स्किल डेवलपमेंट में आप देखोगे तो सबसे पहले आपको क्या देखना होगा, आपको देखना होगा एक पार्टनर स्कीम के बारे में। और वो पार्टनर स्कीम कौन सी है कि जहां पे आप इस डिप्लोमा को कर सकते हैं। अब ये मान के चलिए कि आप अभी फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो ऐसा तो है नहीं कि एक दिन में आप डिप्लोमा कर लेंगे। मेरा बताने का मतलब यहाँ पे ये है कि यदि आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है तो आप ना तो किसी को गाइड कर सकते हैं, ना ही इसके बारे में किसी को बता सकते हैं। यहाँ पे अपनी स्क्रीन पे आप देखोगे तो इसी प्रकार का एक ट्रेनिंग पार्टनर की प्रोफाइल है और इसका पूरा नाम क्या है, इसका पूरा नाम है चौधरी देवीलाल मेमोरियल ट्रस्ट और ये है चंडीगढ़ के अंदर। यहाँ पे इसका एड्रेस लिखा हुआ है और सीईओ का नाम है रतनमोल सिंह और ये प्लॉट नंबर पाँच सेक्टर अट्ठाईस चंडीगढ़ और प्रमोटर है इसका मोहन लाल। यहाँ पर भी आप कर सकते हैं। ये तो मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हरियाणा के अंदर और जो हरियाणा के अंदर लोग रहते हैं उनको सबसे नज़दीक कहाँ पे पड़ेगा। और मैंने तो सर्च ये चंडीगढ़ का किया है कि हो सकता है ये हरियाणा के अंदर और भी कई जगह हो, दिल्ली के अंदर भी कई सारे ये मिलेंगे, तो आप वो भी ढूंढ सकते हैं। ये ट्रेनिंग कंप्लीट और प्लेसमेंट अचीवमेंट, इस प्रकार का ये प्रोग्राफ दिखा रखा है पाई डायग्राम के द्वारा, ये भी आप इसको समझ सकते हैं। और मैं आपको कुछ चीज़ें और दिखा देता हूँ इसके अंदर, और वो चीज़ें क्या हैं कि जैसे असेसमेंट मॉडल कौन-कौन से हैं यहाँ पे और बिजनेस मॉडल कौन-कौन से हैं, और जो कि अचीवमेंट का डेटा उपलब्ध नहीं है, कुछ चीज़ें यहाँ पे उपलब्ध जरूर हैं। यदि आप इनको देखना चाहो तो वो है कि जैसे अब तक कितनी ट्रेनिंग कंप्लीट हो चुकी हैं, 540 ट्रेनिंग कंप्लीट हो चुकी हैं और 73% को प्लेसमेंट भी मिली है। और number of the operation centre अभी भी इसके 3 हैं। Average capacity of the fix training centre 1000 है।
और यहाँ पे कुछ number of trainer full time कितने हैं, number of trainer full time है सात और पार्ट टाइम है दो। और सेक्टर कौन से कोड होते हैं इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये है। यहाँ पे आप देखोगे electronic, IT hardware, IT, IT cell informal employment, organise retail, power, telecom, tourism, इस प्रकार के और हॉस्पिटलिटी सर्विस, इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पे इंक्लूड की गई हैं। तो ये एक इस प्रकार का सेंटर है और इस प्रकार के और भी आप ढूंढ सकते हैं। कुछ चीज़ें यहाँ पर, कुछ चीज़ें आप नीचे भी यहाँ पे देख पाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपको किस प्रकार का डिप्लोमा लेना है और किस सेंटर से आपको ये लेना चाहिए। इसके ऊपर जब आप जाओगे तो NSDC national skill development आपको मिलेगा और यहाँ पे पार्टनर प्रोग्राम में आप देखोगे जो भी नज़दीक इंस्टीट्यूशन है आप वहाँ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये है चौधरी देवीलाल मेमोरियल ट्रस्ट, ये चंडीगढ़ का है और यहाँ पे आप डिप्लोमा कर सकते हैं। और ये फिर आपको एक सर्टिफिकेट अवेलेबल करवा देंगे और उस सर्टिफिकेट के आधार पर ही ये माना जाएगा कि आप IT skill के अंदर कन्वर्सेंट हैं और आप effectiveuseofnewtechnology के बारे में जानकारी रखते हैं। तो देखिए, गवर्नमेंट ऐसे नहीं मानते कि आपका कोई टेस्ट लेके देख लिया और आपको यदि IT skill के बारे में पता है या कंप्यूटर के बारे में आपको पता है, ईमेल के बारे में आपको पता है, एम एस एक्सेल या वर्ड के बारे में आपको पता है, तो आपका सिलेक्शन इसी आधार पे प्रेफरेंस देके हो जाएगा। देखिए, ये होता है जब आपका टेस्ट लिया जाए या प्रैक्टिकल यूज इसके बारे में पूछा जाए। यहाँ पे डिजायरेबल पूछा गया है तो एक सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए और ये सर्टिफिकेट आपको कौन देगा, एनएसडीसी ही इस सर्टिफिकेट को दे सकता है। अब आप ये पूछेंगे कि इसके अलावा हम कहाँ से कर सकते हैं। जैसे हरियाणा के अंदर रहने वाले काफ़ी पूछते हैं कि क्या सर हम इसको हार्ट्रॉन वगैरह से कर सकते हैं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि IT skill का डिप्लोमा हार्ट्रॉन वगैरह प्रोवाइड नहीं करता है। आपको एनएसडीसी या फिर इसके पार्टनर जो एजेंसी हैं उनके ऊपर ही डिपेंड रहना पड़ेगा। तो ये तो थी इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको बताना चाहता था कि जो IT skill का कन्वर्सेंट इन IT skill का मतलब क्या है और Haryana Govt के अंदर किसको IT skill के अंदर मानते हैं, यानी कि किस पर्सन को काउंट करेंगे कि वो कन्वर्सेंट है IT skill के अंदर और इफेक्टिव यूज जानता है न्यू टेक्नोलॉजी के बारे में। यदि एनएसडीसी का आपके पास कोई सर्टिफिकेट है या फिर उसके द्वारा किसी पार्टनर एजेंसी का आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप तब ये माने जाएंगे कि ये आपके पास कुछ ना कुछ आपने कोर्स कर रखा है और आप इफेक्टिव यूज जानते हैं न्यू टेक्नोलॉजी के बारे में और आप कन्वर्सेंट हैं IT skill के बारे में। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इसके साथ में शेयर भी करें और कमेंट भी जरूर करें। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।